ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मेश रासी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको देवों के देव महादेव भगवान भुलेनात और धनकी देवी मालक्षमी का सिर्वास से 6 नवंबर से 12 इन 7 दिनों में मिलने वाली हैं 5 बड़ी खुसकबरी जादोस्तो आपको बता दे भगवान भुलेनात और मतल लक्षमी के किरपा से इन 7 दिनों में बड़ा परिवर्तन होगा जादोस्तो इन 7 दिनों में होगा बड़ा परिवर्तन शिवयोग धनलक्षमी प्राप्तियोग अम्रस शिद्धियोग दो राजयोग के साथ आपको पांच बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं 6 नवंबर से 12 नवंबर यानि किने 7 दिनों में समय आपके लिए बहुती भग्यवान शाबित होगा भग्यशाली समय शाबित होगा दो राजयोग के साथ पांच बड़ी खुसकबरियां आपको मिलेंगी प्यार पैसा सब कुछ आपको मिलेगा इन 7 दिनों में आपके केरियर से जुड़ी बड़ी खुसकबरियां मिलेंगी आपको घर परिवार से सम्बंदित अच्छे खुसकबरियां मिलेंगी बिजिनिस वेपार से सम्बंदित अच्छे खुशकबरिया मिलेंगी स्वार्थ से सम्बंदित आपको अच्छे खुशकबरिया मिलेंगी तो मतलब जीवन के हर पहलू से सम्बंदित आपको बड़ी खुशकबरियों के प्राप्ति होंगी तो दोस्तों किस प्रकारी है समय रहेगा शंपून शटीक चर्चा करेंगे विस्तरित चर्चा करेंगे इस वीडियो में साथ दिन के राशी फलकी 6 नवंबर से 12 नवंबर तक का तो कैसा समय रहेगा वीडियो में अंततक बने रहें तो कि वीडियो को गिरे नक्षत्रों के हिसाब से तैयार किया गया है कि किस प्रकार यह समय आपकी राशी वालों के लिए रहेगा तो अत्यांत लाबकारी वीडियो है पूरा वीडियो देखें वीडियो का अगे सुरू क करते हैं किस प्रकार आपकी राशिवालों के लिए 6 नवंबर से 12 नवंबर इन 7 दिनों का शमय रहेगा चलिए सुरू करते हैं दोस्तों यह समय किसी समारो या धर्मिक आयोजन में सामिल होने के लिए आमंतरण प्राप्त हो सकता है संतान संबंदी भी कोई समस्या हल करने में आप शक्सम रहेंगे इस्तितियां धन दायक चल रही हैं उनका सद्योप्योग करना आपकी छमताओं पर निर्वर करता है कि आप उनका कैसे सद्योप्योग करें दोस्तों यह समय आपका दिल की बजाए दिमाग से निर्णे लेना आपकी कई योजनाओं को कारे रूप में परिणित कर सकता है तमाम ववस्ता के बावजूद आप अपने और अपने परिवार के लिए समय निकाल लेंगे अपनी कारे चमता पर आप पूर्ण विश्वास रखें दोस्तों साथ साथ इस समय कुछ पुराने दोस्तों से मिलने से कुछ पुरानी यादे ताजा होंगी जिस से आपके मन को काफी खुसी मिलेगी अगर कोई कोर्ट केस चल रहा है तो फैसला अब आपके पक्स में होने वाला है इसलिए पहले से ही उस पर पूरा काम करकर रखें जिस काम को करने के लिए आप पिछले कुछ समय से काफी सोच विचार कर रहे थे तो अब उसके पक्स पर रहेगी तता भारी संपरकों से भी आपको अब अधिक फायदा मिलेगा दोस्तो इस समय अगर आप किसी महत्पपूर्ण कार्रे पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो परिस्तितियां आपके अनुकूल हैं इस पर आप गंबीरता से काम लें दोस्तो यह समय आप धर और वेवसाय सम्मंदी सभी जिम्मेदारियों को बड़ी संजितगी और गंबीरता से निवाएंगे जिस से आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो साथी साथ यह समय दूसरों की बातों में आने की अपेक्षा अपने निर्णे को ही सर्वो परी रखें अन्यत किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है किसी पडोसी के साथ छोटी सी बात को लेकर मामला थाने तक भी बन सकता है इसलिए अपने करोध पर आप नियंदर रखें जा दोस्तों बोलते समय सब्दों का उचित प्रियोग करें आपके नकारात्मक सब्द बच्चों में हीन भा उनकी पढ़ाई पर भी पढ़ सकता है शाफधान रहें साथ साथ यह समय बहरी गतिविदियों तथा अंजान लोगों से दूरी बना कर रखें अधिकतर समय अपने घर पर ही आप व्यतित करें तो कि किसी प्रकार का वाद विवाद होनी की भी आसन का लग रही है संतान से स चोके किसी कारे से आपको चिंता रह सकती है धन संबंदी भी नुकसान की भी संभव ना है अगर घर में सुधार संबंदी कोई योजना आप बना रहे हैं तो वास्तु के नियमों का पालन करना आपके लिए बहुती आवश्चक है किसी नजदी की दिश्टेदार की वज़ वे हस्त छेप से समस्याएं सुलज जाएंगी कटूवानी का आप प्रियोग भी करने से बचें जा दोस्तो यह समय अचानक से कोई नकारात्मक बात भी हो सकती हैं जिसकी वज़े से धन्हानी भी संभव हैं आर्थिक इस्तितियां डगमा गा सकती हैं अपने क्रोध वे उत करें तो यह समय वे श्तता की वज़े से परिवार में आप समय नहीं दे पाएंगे परंतु परिवार के लोग आपकी इस्तिती को समझेंगे और सहयोग भी करेंगे घर के किसी मुद्य को लेकर पती पतनी में कोई छोटी नौक जोख भी रह सकती हैं परंतु इसका नाकारा संबंदी योजनाई भी बनाएं दोस्तो यह समय बड़े बुजरगों के प्रती सेवा भाव और देखवाल आपके परिवारिक जीवन में सोबह गहलाएगा प्रेम प्रसंगों में भी प्रगड़ताएगी दोस्तो बात अगर आपके वैवसाइक केरियर की करें तो वैवसाइ का प्रत साहन प्राप्त होगा जिस सेन को काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो साते सात यह समय शेयर तता सटा जैसे कारों से तालुक रखने वाले व्यक्ती और सावधानी से कारे करें इस समय रुपे पैसे के मामलों में किसी पर भी भरुसा या विस्वास करना ठीक नहीं है ध्यान रखें कोई व्यवेसआई क सुचना इस समय लीक हो सकती है साफदान रहें दोस्तों साती साथ वर्तमान समय में चल रहें व्यवेसआई कारों के साथ साथ कुछ नए काम पर भी अपना ध्यान केंद्रित रखें तो कि इस समय परस्तितियां आपके पक्ष में हैं इसका आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तों व्यवसाइक कारे चमता में बड़ोत्री होगी पुस्तेनी व्यवसाइ में अधिक लाबदाइक परस्तित बन रहे हैं समय का आप भरपूर फायदा उठाएं अचानक से ही कोई बड़ा काम बन सकता है जिससे आपको काफी खुसी होगी दोस्तों साथिसाथ आपको पहले भी आगह किया गया है कि व्यवसाइक गति विदियो में वर्तमान इस्तिती पर अपना ध्यान केंद्रित रहेगी दोस्तों साथिसाथ नोकरी पेसा वालों के लिए यह समय बहुती अच्छा समय रहेगा या दोस्तों नोकरी से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी इनको इस समय अवस्ते ही प्राप्थ होगी जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय किसी पुरानी बीमारी से संबंदित रिपोर्ट ठीक आएगी स्वास्थ आपका उत्तम रहेगा किसी भी प्रकार की चिंता आप ना करें परंतु वर्तमान नकार अत्मक वातावरन से अपना बचाव करना आपके लिए अतियावश्चक है दोस्तो साथी साथ किसी प्रकार की चोट आदी लगने की भी संबहवना है वहन आप बहुती सावधानी पूरबग चलाएं तथा नसे आदी के सेवन से भी परेज करें दोस्तो साथी साथ टांगों वे घुटनों में दर्द जैसी समस्या रह सकती हैं वायू बादी वाली चीजों का सेवन आप ना करें तो आप के लिए अच्छा रहेगा